एक इनसाइड स्टोरी ये कि कासगंज में आखिरकार Priyanka Gandhi क्यों नहीं गई, क्यों कासगंज नहीं पहुंची Priyanka Gandhi? वो Priyanka Gandhi जो वक्त वक्त पर तमाम मुद्दों की टोह में रहती हैं, लेकिन कासगंज में इतनी बड़ी घटना हो गई और Priyanka Gandhi वहां ना गई, आखिरकार क्यों? Priyanka Gandhi का कासगंज ना जाना आज सियासी सवाल बना हुआ है। विषय अपने आप में इसलिए गंभीर हो जाता है क्योंकि कासगंज को लेकर तमाम अटकलों के बीच में सवाल खड़ा हुआ कि क्या वाकई में जब आगरा में अरुण वाल्मीकि की मौत हुई थी, याद कीजिए, तब उस वक्त Priyanka Gandhi वहां पहुंची। इतना ही नहीं, लखीमपुर में हंगामा जब रुका नहीं तो सीतापुर में झाड़ू लगाकर विरोध जताया। उसके बाद कांग्रेस में नई जान फूंकते हुए Priyanka Gandhi जरूर दिखाई दी, मगर इसके साथ सवाल अब यह खड़ा हुआ कि कासगंज जाने से उनके पैर क्यों थम गए। अब इस सवाल का जवाब भी तलाशते हैं। प्रियंका और अखिलेश में इन दिनों ठनी हुई है, इसमें कोई दो राय नहीं। और ऐसे में Priyanka Gandhi हर मौके पर सीधे तौर पर सियासी चौका मारने से गुरेज नहीं कर रही, चाहे वो लखीमपुर का मसला हो या फिर आगरा में अरुण वाल्मीकि का। इतना ही नहीं, सीधे तौर पर कई ऐसे मोर्चों पर उन्होंने मुख्य विपक्षी की भूमिका निभाते हुए खुद को दिखाया, जिससे अखिलेश असहज दिखाई दिए। अब इस मसले को समझते हैं कि आखिरकार Priyanka Gandhi कासगंज क्यों नहीं जा रही, या फिर जाना चाहती थी तो उन्हें किसने रोक दिया। वो भी Priyanka Gandhi के कौन से ऐसे सलाहकार हैं जो उन्हें जाने से रोक गए, यह अपने आप में एक महत्वपूर्ण सवाल है। लेकिन उससे पहले उस पीछे की कहानी को समझिए जो सवाल खड़ा करती है। वैसे कासगंज कांग्रेस का एक प्रतिनिधिमंडल वहां पर पहुंचा और उस प्रतिनिधिमंडल का किसने प्रतिनिधित्व किया? सलमान खुर्शीद ने। कितनी दिलचस्प बात है कि अल्ताफ जो कि खुद मुस्लिम है, जो कि पुलिस कस्टडी में जिसकी मौत हुई, और दूसरी तरफ सलमान खुर्शीद भी मुस्लिम है, तो क्या सीधे तौर पर यह फैक्टर वही था कि हिंदुत्व पर कोई चोट ना पहुंचे और ऐसे में Priyanka Gandhi के कदम को रोक लिया गया? क्या वाकई में उस एजेंडे पर, जिस एजेंडे पर कांग्रेस इस वक्त uttar pradesh में चल रही है और खासतौर पर ब्राह्मण वोट बैंक को लुभाने की कोशिश हो रही है, यह फैसला आखिरकार हुआ तो हुआ क्यों? अब उसे भी समझिए। अंदर की खबर यह है कि 10 तारीख को कांग्रेस के नेताओं की बैठक हुई और यह बैठक जूम के जरिए हुई। इसमें तमाम कांग्रेस के नेताओं ने हिस्सा लिया और माना जा रहा था कि कासगंज इस बैठक के बाद Priyanka Gandhi जाएंगी, मगर ऐसा हुआ नहीं। कार्यक्रम डिले कर दिया गया और फिर प्लान बना कि लखनऊ से वो कासगंज जाएंगी, लेकिन फिर इसे भी स्थगित कर दिया गया। और माना जा रहा है, आरोप लगाए जा रहे हैं कि हिंदू वोट बैंक इससे कांग्रेस से खफा ना हो जाए, इसलिए उनके किसी रणनीतिकार ने Priyanka Gandhi को यह बात से मना कर दिया कि वो कासगंज ना जाए।
हकीकत क्या है, फसाना क्या है, यह मालूम नहीं। और यह सलाहकार कौन है Priyanka Gandhi का, यह भी अपने आप में एक अहम सवाल है, जिसकी सलाह पर Priyanka Gandhi ने कासगंज जाने से खुद को रोक लिया। आपको क्या लगता है कौन वो सलाहकार है? कुछ अपनी छवि पर, कुछ जहन में टटोल के देखिए कुछ चेहरों को, इसका उत्तर भी शायद आपको मिल जाए। यह वाकई में अपने आप में एक दिलचस्प इनसाइड स्टोरी है। अगली बार फिर हो गए हाजिर एक ऐसी ही कहानी और किस्से के साथ। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।